इसराब 36 गड़ सरकार ने नक्सली कति विद्यों पर नकेल कसने का दावा किया है ग्रेमंद्री तामधर साहु ने कहा कि कौंग्रेस का एक साल का शासनकाल भारतिय जनता पाटी के 15 साल के शासनकाल पर भारी है किया मुपेश बगिल की विशेश रणनीती की वज़े से नकसली कती विज्यों में कमी आई है ग्रेमंजी से खास बाचीत की है समधाता सत्यारे 36 गड के लिए नासूर बने नकसलवाद को नकेल कसने में कांग्रेस में सरकार ने दावा किया है एक अगरा बने नकसलवाद के नकेल कसा है इस वक्त ग्री मंतरी तामरद्ध सहुह जी हमारे साथ मौजूद है मंतरी जी बीज़ेबी सरकार ने पुर्वजों बीज़ेबी सरकार है 15 साल में जो नहीं कर दिखाए हमें एक अच्छी रन नी ती माननी मुख्यमंद्री जी ने बनाई और हमारे फोर्स का मनोबल काफी अच्छा रहा उसका परिनाम है कि इसे एक साल में नक्सली मुमेंट में काफी कमी आई अपहरन में भी कमी आई फर्जी मुटभेड हुआ नहीं आत्मसमर्पन सरवाधिक हुआ गिरिपतारियां भी हुई और नक्सली सरवाधिक मारे दी जाए बड़ी बात ये रही कि पहले जैसे सौ लोग मारे जाते थे तो अंठनबे सामान नी होते थे केडर के एक दो और अभी जो हैं वो अंठनबे केडर के हैं तो एक दो ऐसी है इस प्रकार से तो नक्सली मुविमेंट में काफी सफलता मिली और माननी मुख्यमंत्री जी ने जैसा कहा था कि हम वहाँ उस अंचल में विश्वास का वातावरन बनाएंगे बसकर अंचल में पूरे जीलों में प्रकार की समझा, नक्सली मुविमेंट में वहाँ की रहने वाले लोगों के बीच विकास का काम सुरू किया गया तब उन लोगों ने समझा कि क्या सरकार कैसे होता है किया नक्सली हमारे है कि नहीं है इन सारे चीजों पर तो उनका भी समर्थन अच्छा रहा अब इचले 15 साल बीजेपी सरकार की बात करें तो उन्होंने जो नहीं किया जो आप लोग ने एक साल में कर लिया तो उस 15 साल को अब तीस तरह से देखते हैं पंद्रा साल नक्सली मुवमेंट में उन लोग अगर सक्री रहते और इस एक साल में जितना हम लोगों ने किया और पंद्रा साल में इसी गती से वो करते तो मेरा मानना है कि यहां नक्सली मुवमेंट समाप्त हो गया होता और 36 गड़ विखास की नहीं दिशा तैक कर लिया होता नक्सली उन मूलन की दिशा में मैंनी मानता कि बीजेपी सरकार बहुत कारगार रही या उनका सोच था कि इसको समात किया जाए पिछले 15 सालों में अगर बीजेपी ने हमारे जैसा प्रयास किया होता तो आज 36 गड़ से नक्सलवाद का सफाया होता लेकिन उनको आज मौका मिला है और उन्होंने एक साल में वो कर दिखाया जो बीजेपी ने 15 साल में नहीं किया है फिरहाल उन्हें पडोसी राजियों से आगरा किया है कि जिस तरह 36 गड़ सरकार नक्सली को ख़़म करने के लिए जो अभियान चेड़ा है उस तरह जो हमारे पडोसी राजिया है वो भी इस तरह किया पहल करे कैमरामें चोलाराम के साथ सत्याराचपूर स्वराज एक्सप्रेस राइपूर